Hello everyone, welcome to ExamsTrack. आज है 28 April 2021। आज हम The Hindu न्यूज़पेपर के कुछ इंपॉर्टेंट Editorial Vocabulary डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाएं ताकि आप नोटिफिकेशन जल्दी पा सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो का PDF चाहिए तो नीचे दिए गए लिंक से क्लिक कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला वर्ड है डिलीजेंट और एक एडजेक्टिव है। इसका मतलब है हैविंग और showing care and consciousness in one's work और ड्यूटीज। किसी के काम या कर्तव्य में देखभाल या कर्तव्यनिष्ठा होना। इसका सिनोनिम है particular, hard working and attentive. इसका एंटोनिम विपरीतार्थक शब्द है लेजी, कैजुअल एंड केयरलेस। इसका एग्जाम्पल है Tony is a very diligent student. Tony बहुत मेहनती छात्र है। इसमें डिलीजेंट एक एडजेक्टिव के रूप में काम कर रहे हैं। आज का दूसरा वर्ड है एनिहिलेट और एक वर्ब है। इसका मतलब है डिस्ट्रॉय अटरली, पूरी तरह से नष्ट करना। इसका सिनोनिम है wipe out, eradicate and eliminate. इसका एंटोनिम विपरीतार्थक शब्द है क्रिएट, बिल्ड एंड इस्टेब्लिश। इसका एग्जाम्पल है our soldiers annihilate a force of 500 enemy troops. हमारे सैनिकों ने दुश्मनी सेना के 500 सैनिकों को सफाया कर दिया है। आज का तीसरा वर्ड है मेटल और एक नाउन है। इसका मतलब है a person ability to cope well with difficulties. एक व्यक्ति की कठिनाइयों का अच्छी तरह से सामना करने की क्षमता। इसका सिनोनिम है टेनेसिटी, ब्रेवरी एंड फोर्टिट्यूड। इसका एंटोनिम विपरीतार्थक शब्द है बो, हडल एंड बेंड। इसका एग्जाम्पल है she showed her mettle by winning in the spite of her handicap. उसने अपनी बाधा के बावजूद जीतकर अपनी सक्षमता दिखाई है। इसमें मेटल एक नाउन के रूप में काम कर रहे हैं। आज का चौथा वर्ड है मोरोस और एक एडजेक्टिव है। इसका मतलब है सुलन एंड इल टेम्पर्ड, उदास और बीमार संभव वाला। इसका सिनोनिम है ग्लूमी, मॉर्नफुल एंड डोर। इसका एंटोनिम विपरीतार्थक शब्द है ब्राइट, जेंटल एंड प्लीजेंट। इसका एग्जाम्पल है some people become morose and depressed when they first retire. जब वो पहली बार सेवानिवृत्ति होती है तो कुछ लोग उदास हो जाते हैं। इसमें मोरोस एक एडजेक्टिव के रूप में काम कर रहे हैं। आज का पांचवा वर्ड है साकार और एक नाउन है। इसका मतलब है assistance and support in times of hardship and distress. कठिनाई और संकट के समय में सहायता और समर्थन प्रदान करना। इसका सिनोनिम है एड, हेल्प एंड सपोर्ट। इसका एंटोनिम विपरीतार्थक शब्द है ब्लॉकेज, हार्ट एंड हिंड्रेंस। इसका एग्जाम्पल है they give succour to the victims of war. वो युद्ध के पीड़ितों की सहायता देता है। इसमें साकर एक नाउन के रूप में काम कर रहा है। If you like the video please like, comment, share and subscribe. Thank you.